मैं पंकर सकसेना इंडिया स्पीक में आप सभी का करता हूं सौगत आईए देखते हैं कुछ खास खबरे प्यार सदभादमा का तोहार होता है भही अगर हम दूसरी तलब बात करते हैं तो होली में लोग रंग लगा के एक दूसरे के गले मिलके तोहार को मनाते हैं भही अगर हम बात करते हैं पिली भीत में पिली भीत में एक अनोखे ढंगते ग्यान इंटरनेशनल स्कूल में जो होली मनाई जरे हैं छोटे छोटे बच्चे एक दूसरों को फूलों से और गले मिलके होली मना रहे हैं आईए बात करते हैं छोटे छोटे बच्चे ये कैसे हो एट कि नो यूज तु कलर कि एड नो यूज तु वोटर ओल्ली यूज तु फ्लावर्स है कि नाव और ता सब्सक्राइब कि अच्छा अप घर पे जाकर भूलि कैसे मनाओं जिए नो कलर यूज नो वाटर यूज उस सिलव सिफ वावर्स से अब हमारे साथ में जो हैं ग्यान इंटरनेशनल स्कूल के प्रबंतक देविदनर छाबडा जी है छाबडा जी से जानते हैं कि जहां एक तरफ कोरोना बारस को लेके पिरसासन से लेके देश पूरा अलल अलले अगर हम बात करते हैं तो इन्होंने एक बच्चों में अच्छी चीज की नीब डालने की प्रयास करा है जहां रंगों को अवाइट करने के लिए कहा गया है प्रदान मंतरी जी ने भी कहा है बही इन्होंने बच्चों से फूलों से होली खिलवाते हैं और एक एक अच्छी पहल करिये जानते हैं देवन जी के इसके पीछे क्या होई ग्यान इंटरनेशन स्कूल परिशर में हर साल होली का त्योहार बहुत धुमदाम से मनाया जाता है और हमारा प्रयास यही रहता है कि बच्चे जो हैं फूलों की ही होली खेलें हम लोग बच्चों को पानी और रंग से अवाइट कराते हैं और चुकि ये करोना वाइरस इस समय दुनिया भर में फैला हुआ इसका एक आतंग सा हो गया है उसको देखते हुए उसको मद्दे नजर रखते हुए हम लोगों ने बच्चों को रंगों से गुलाल से इन से दूर रखते हुए बच्चों को फूलों की होली कराई है